बड़ी खबर आपको बता दे हरीश रावत का भाजपा पर बड़ा हमला देखने को मिला है उत्राखंड से भाजपा को खदेड दिया है हरीश रावत ने ये बयान दिया और उत्राखंड में भाजपा वाले भाग रहे है ये हरीश रावत का बयान सामने आया है देखे चुनाव खत्म हो चुके हैं दस मार्च का इंतसार है लेकिन उससे पहले आरोप प्रत्यारोप का दौर अपने चरम पर दिखाई दे रहा है हरी श्रावत का पूरा बयान आपको सुनवाते हैं हमने उत्राखन से तो ख़देड दिया है अब जब भाग रहे हैं तो कहां भागते भागते जहां तक हो सके का उनको बाहर करेंगे तो देखे हरी श्रावत का पूरा बयान आपने सुना और उन्होंने कहा कि उत्राखन से तो हमने ख़देड दिया है भगा दिया है अब जहां तक वो भाग पाए वहां तक हम उन्हें भगाएंगे उत्राखन से भाजपा को ख़देडा उत्राखन से भाजपा वाले भाग रहे हैं हरी श्रावत है ये बयान दिया और वोटिंग 14 तारी को खत्म होई 14 फरवरी को चुनाव खत्म होने के बाद से अब 10 मार्च का इंतजार है लेकिन उस 24 प्रत्यारोप का दौर भी देखने को मिल रहा है हरी श्रावत लगातार जो की दावा कर रहे हैं कि इस बार उत्राखन में कॉंग्रिस की सरकार बनने जा रही है और देखिए एक बार फिर से उन्होंने भाजपा पर करारा हमला किया उन्होंने कहा कि उत्राखन से हमने भाजपा को खदेड दिया उत्राखन से भाजपा वाले भाग रहे हैं हरी श्रावत ने ये बयान दिया है अलाकि इस पर काउंटर कैसे भारतिय जंता पार्टी करती है ये भी देखना होगा इसके लिए इंतिजार है लेकिन बड़ा बयान हरीश रावत का उतरा खंड से भाजपाव बाले भाग रहे हैं ये हरीश रावत ने बयान दिया और हरीश रावत ने भारतिय जंता पार्टी पर बड़ा हमला किया हरी श्रावत ने कहा कि उतरा खंड से भाजपाव वाले भाग रहे हैं उन्हें हमने खदेड दिया है जहां तक वो भाग पाएं वहां तक हम उन्हें खदेड कर आएंगे ये बड़ा हमला हरी श्रावत का सामने आया है तो देखिए एक बार फिर से दावा किया की उतराखंड में कॉंग्रेस की स्तरकार बनने जा रही है एक बार फिर से आपको पूरा बयान सुनवाते हैं अस्पा को भादपा को हमने उत्राखंड से तो ख़देड दिया है अब जब भाग रहे हैं तो कहां भागते भागते जहां तक हो सकेगा उनको बाहर करें